प्रधानमंत्री जी की जो कूटनीति है वो कहीं विफल होने की स्थिति है ही नहीं। जिस प्रकार से Brics सम्मेलन में उन्होंने Pakistan को घेरा है, Pakistan के जो आतंकवादी संगठन उनको जिस प्रकार से शामिल किया है और जिस प्रकार से ग्लोबलाइजेशन पूरे देश भर में प्रधानमंत्री जी, पूरे विदेशों में प्रधानमंत्री जी को लेकर के जो आकर्षण है, निश्चित रूप से ये रिजल्ट देने वाला काम। और ऐसे समय में कोई रिजल्ट एक दिन में नहीं आता है, इसमें समय लगता है। मुझे लगता है कि आगामी आने वाला एक दो साल वो हिंदुस्तान का, हिंदुस्तान एक बड़ा शक्तिशाली देश बन करके और विश्व में राज करेगा।
फिर से मैं कर्मवीर सिंह जी आपका रुख करना चाहता हूं। चर्चा जारी थी, सवाल है इम्पैक्ट का, इम्पैक्ट क्या रहा होगा? क्या वन बैंड वन रोड जो प्रोजेक्ट था मान लिया जाए वो पूरी तरह से ठंडा हो चुका है? इसके बाद में डोकलाम को लेकर भी दो स्टेटमेंट्स हैं। चाइनीज मीडिया ये कंफर्म करता है कि भारतीय सेना हट गई लेकिन चीनी सेना नहीं हटी, जबकि भारतीय मीडिया कहती है कि हम भी हटे और वो भी हटे। तो दोनों तरफ से ये तो पुख्ता है कि भारत हट गया, क्या चीन हटा?
जी बिल्कुल, वन बेल्ट वन रोड की जहां तक आपने बात की, क्योंकि वन बेल्ट वन रोड देखने में सुनने में ऐसा लगता है कि पूरी तरह से चीन का प्रभुत्व, इसलिए उन्होंने नाम बदलकर इसको रख दिया बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव कर दिया। और ये बीआरआई जो बहुत बड़ा एक प्रोजेक्ट है China का, पूरे साउथ ईस्ट एशिया में, सेंट्रल एशिया में, क्योंकि इतना ह्यूज मनी है उनके पास, इतना इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, चाहे वो जो सिंगापुर है उसकी भी जो सामरिक एक स्थिति है उसको भी खतरे में डालने की कोशिश कर रहे हैं। मलेशिया में इतना ज़्यादा इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया इस इस प्रोजेक्ट के जरिए। और जहाँ तक डोकलाम की बात है, डोकलाम का मुद्दा 26 जून को चीन की तरफ से पहली बार विदेश, उनके विदेश मंत्रालय ने पूरा जो है बताया कि किस तरह से भारतीय सेना वहाँ घुस गई है और इस मुद्दे को ख़त्म जो किया तो भारत की तरफ से स्टेटमेंट आया, तीन चार लाइन का स्टेटमेंट है वो, विदेश मंत्रालय ने प्रेस स्टेटमेंट जारी किया और कहा कि disengagement of border forces of China and India, दोनों की तरफ से वहां से अपनी सेनाएं हटाई गई है। चीन के विदेश मंत्रालय ने बाद में जो है मीडिया कॉन्फ्रेंस किया और उसमें उन्होंने कहा भारत ने अपनी सेनाएं हटा ली है। पत्रकारों ने बार बार पूछा चीन ने हटा ली है, उन साइलेंट था, नहीं बोला कुछ भी। कहा कि रोड बनाएंगे, साइलेंट था, लेकिन कहा कि China इस क्षेत्र में अपनी संप्रभुता को एक्सरसाइज करता रहेगा, पेट्रोलिंग इस क्षेत्र में करता रहेगा, सीधे तौर पे उन्होंने ये भी कहा। और लेकिन एक लाइन और जोड़ दिया, China will make necessary adjustment and deployment.
हम्म हम्म
यानी क्षेत्र में किस तरह से जो उनकी चीन की नीति रही है, जो उसको लेकर के वह थोड़ा सा एडजस्टमेंट है वो कर, लेकिन कैसा एडजस्टमेंट करेगा ये उन्होंने नहीं कहा। अब चाइनीज मीडिया क्या कह रहे कि चीन की तरफ से एक गलती हो गई, क्योंकि भारत ने पहले प्रेस स्टेटमेंट जारी कर दिया और इंडियन मीडिया ने इसको पकड़ लिया और कहा कि ये भारत की जीत है, और इसी को लेकर के चाइनीज मीडिया और सोशल मीडिया के ऊपर जो है खबरें फैलने लगी। तो कहा कि ये हमने गलती कर दी कि इस दौड़ में हम लोग पीछे रह गए और भारत आगे निकल गया। एक ग्लोबल टाइम्स में आर्टिकल भी छपा छपा कि Doklam पे चीन की विजय हुई है, तीन सितंबर को छपा, लेकिन कहा कि भारत जो पब्लिक ओपिनियन है उसको डिस्टॉर्ट करा, यानी कि उसको घुमा फिराने की कोशिश कर रहा है, तोड़ मरोड़ने की कोशिश यहाँ पर कर रहा है।
हम्म हम्म।
सो, भारत का मेन मुद्दा था चीन।
एक है, इस मुलाकात में द्विपक्षीय चर्चा भी हुई जब जिनपिंग से मोदी मिले करीब एक घंटे के लिए। फिर दोनों राष्ट्रों के विदेश मंत्रालय के स्टेटमेंट आए जिन पर बात हुई, शांति बनाए रखेंगे, इसलिए आपसी सहमति है उसका सम्मान रखा जाएगा। इस बात के क्या मायने हो सकते हैं?
जी देखिए, दोनों के बीच में डोकलाम विवाद खत्म हुआ, उसके एक दिन बाद ही ग्लोबल टाइम्स ने एडिटोरियल छापर कहा, फर्स्ट ऑफ ऑल चीन ने कोई ओपन कमिटमेंट नहीं किया है इस मुद्दे को लेकर के कि दोबारा हम अपनी गतिविधियां जारी नहीं रखेंगे, पहली मुद्दा।
हम्म।
दूसरा, उन्होंने कहा भारत ने अपनी सेना हटाकर ये केस एडमिट कर लिया है कि ये क्षेत्र है यहाँ पर चीन का सॉवरेनिटी है, सो ये भारत की हार है, चीन की हार नहीं है। जहाँ तक द्विपक्षीय बातचीत में इस मुद्दे की बात है, अस्ताना में भी ये हो चुका था कि दोनों जो, क्योंकि ये सारे जो आपस में देश हैं ये अपने बाउंड्री इश्यूज को पीसफुली है वो नेगोशिएशन के जरिए उनको सॉर्ट आउट करें, इसको क्योंकि ये तो एक कॉमन चीज़ है।
हम्म।
लेकिन ना तो यहाँ पर चीन झुका है और भारत की स्थिति है वो तो, क्योंकि भारत ने तो बिल्कुल स्पष्ट रखा है, चीन की तरफ से तो दो अगस्त को पंद्रह पेज का स्टेटमेंट जारी किया गया।
नहीं, जिक्र किया था करोड़ी सिंह जी ने जिक्र किया था। आ, हमने देखा लद्दाख की झील पर भी जो विवाद हुआ, अरुणाचल को लेकर भी डिस्प्यूट्स रहे हैं, भारत की ओर से जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स रहे हैं उनको लेकर लगातार तकरार और आंखें चीन दिखाता रहा है, और जो कुछ चीन की तरफ से भारत अमेरिकी संबंधों को लेकर टिप्पणियां होती है वो भी इस पर कहीं ना कहीं असर डाल, डालती होगी।
जी बिल्कुल, आप चीनी मीडिया बार बार कहता रहा है कि एक अलायंस पार्टनर बनने की फिराक में है भारत, और पूरी तरह से अमेरिका के द्वारा ये कोशिश की जा रही है और पश्चिमी देश और खासकर अमेरिका चाहता है कि चीन और भारत के बीच में किसी तरह से लड़ाई छिड़े, लेकिन आप देखते हैं ग्लोबल टाइम्स ने तो पूरी तरह से लड़ाई छेड़ रखी थी भारत के खिलाफ, किसी तरह से आप जो है इस मुद्दे को सुलझा लिया गया और कहा गया, कहा गया कि ये एशिया के देशों के आपस में जीत है कि उन्होंने इस मुद्दे को किसी तरह से सुलझा लिया है।
हम्म। हम्म। अवधेश आकोदिया साहब, नजरिया क्या कहता है आपका? भारत चीन के रास्ते फिलहाल अलग हैं अभी भी।
देखिए, बिल्कुल कुछ मुद्दों पर जो सहमति है वो तो पहले से रही है, उन पर सहमति है, बाकी जो मुद्दे अलग हैं उन पर अभी भी असहमति है। मैं एक बात करम करमबीर जी जब बता रहे थे जो ब्रिक्स में आतंकवाद का मुद्दा उठा था, मैं एक चीज़ उसमें जोड़ना चाहता हूं कि जो अमेरिका की नई अफगान नीति है, ट्रंप ने साफ साफ तौर साफ तौर पर कहा था अफगान नीति की घोषणा करते समय कि अमेरिका अफगानिस्तान में भारत की बड़ी भूमिका देखना चाहता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो चीन की इस पर नज़र है। देखिए, वो बड़ी भूमिका क्या होगी, क्या वहाँ वहाँ जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना चाहते हैं उसमें कोई भारत की भूमिका है, या भारत की कोई सेना वहां पर जाएगी। चीन का जो हित है, देखिए करमवीर जी ने जैसा बताया कि वहां पर तीन संगठनों के नाम है, तालिबान का भी नाम है, तो ये मेरे हिसाब से भारत की तरफ से तो तालिबान का नाम जुड़ा नहीं होगा।
हम्म।
तो जो नई अफगान नीति है अमेरिका की, चीन चाहता है कि भारत उसमें उलझे, अफगानिस्तान में जाके उलझे।
हम्म।
यदि वहां पर केवल आधारभूत संरचना के विकास की बात है तो उसमें उलझेगा नहीं। यदि वहां पर भारत के सैनिक जाते हैं तो स्थितियां बिगड़ सकती है बाद में जाके। चीन का ये नजरिया मेरे हिसाब से आतंकवाद को लेके जो ब्रिक्स में मुद्दा उठाया गया उसको लेके।
ठीक है, और जिनपिंग के साथ मुलाकात मोदी की?
देखिए, जैसा करोड़ी सिंह जी ने भी कहा था कि जो, जो ऐसे मुद्दे हैं जिन पर आपकी असहमति है, जो विवादास्पद हैं, उन पर प्राय इस तरह की ज़्यादा बातचीत नहीं होती है।
हम्म।
जो आपके द्विपक्षीय संबंध हैं वो कैसे और बेहतर हो सकते हैं, दोनों के बीच व्यापार कैसे बढ़ सकता है, इन सारी इन मुद्दों पर बात हुई होगी निश्चित रूप से।
हम्म।
तो उसमें किसी की ना तो कोई कूटनीतिक हार है ना कोई कूटनीतिक जीत है, वो उस तरह की बातचीत भी नहीं थी।
दोनों देशों के ताल्लुकात कुल मिलाकर इस चर्चा का मुद्दा रहे होंगे, मैं मानता हूं करोड़ी सिंह जी, इस पूरी मुलाकात के दौरान।
देखिए
क्या बेहतरी का रास्ता भारत की ओर से सुझाया गया या फिर China की ओर से?
देखिए मुलाकात के दौरान ये ये कहा गया कि आप और हमारे बीच में डिफरेंसेज हैं, दोनों के बीच बातचीत हुई तो, और ये कहा गया कि इन डिफरेंसेज को हम डिस्प्यूट में कन्वर्ट नहीं होने देंगे, इसके लिए एक समझ विकसित करेंगे और एक कम्युनिकेशन चैनल्स हमारे बने रहेंगे सैनिक लेवल पे और असैनिक लेवल पे, दोनों पे।
हो सकता है जो भी हो। हम्म। हम्म।
ये समझ वहाँ विकसित हुई है और ये अच्छी चीज़ है। और मेरे ख्याल से ये समझ पहले भी डिप्लोमेटिक चैनल से रही है, इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय मंचों पे चीन और भारत ने सहयोग किया है, बहुत पहले किया है।
हम्म।
लेकिन चीन का जो अभी मिशन है वो अलग है। चीन ने बहुत पहले अपने दो शताब्दी लक्ष्य तय कर रखे हैं, एक 2021 का जो कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना को 100 साल होंगे, और दूसरा 2049 में जिसमें चीन का 100 साल हो जाएंगे। और अभी अमेरिकन एक थिंक टैंक ने एक पुस्तक निकाली है, वो उसका ने टाइटल ये है कि हंड्रेड ईयर्स मैराथन।
हम्म।
तो चीन इस मैराथन में दो हज़ार उनचास तक दुनिया की महान शक्ति अमेरिका को रिप्लेस करके बनना चाहता है। तो चीन का लक्ष्य बिल्कुल क्लियर है। तो चीन नहीं चाहता कि भारत से युद्ध हो, भारत से एक लिमिट के आगे तनाव बने, डिस्प्यूट हो, लेकिन भारत भी ये चाहता है कि चीन के और भारत के बीच में जो व्यापार से संबंधित और जो बॉर्डर के डिस्प्यूट हैं उन पे किसी न किसी रूप में शांति बने। दोनों में ही भारत ये चाहता है कि चीन बहुत से एरिया पे क्लेम करता है, व्यापार में चीन के पक्ष में है, लेकिन भारत के सामने विकल्प इस समय कुछ नहीं है, क्योंकि बॉर्डर को लेके 19 राउंड की बात हो गई है, अभी तक कुछ नहीं निकला है।
हम्म। हम्म।
हो सकता है अभी भी नहीं निकले, हो सकता है 25वें राउंड में निकले, लेकिन अल्टीमेटली बातचीत से समाधान हो सकता है इसका। व्यापार वाला है, व्यापार में अगर मान लीजिए भारत चीन को, चीन भारत का केवल अपने एक्सपोर्ट का 3% भारत को भेजता है, अगर भारत बाइकाट भी कर दे तो चीन की अर्थव्यवस्था ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं होगी। यद्यपि भारत में ऐसा एक आंदोलन बनाने की कोशिश की जा रही है कि चीनी वस्तुओं का बाइकाट किया जाए।
अगर बाइकाट करेंगे तो जो भारत की नीड है वो बाहर से आप कहीं से फुलफिल करोगे, दूसरी जगह से मंगाओगे तो ज़्यादा महंगी पड़ेगी। इसलिए आर्थिक मामलों में भारत की डिपेंडेंस चीन पे इतनी है कि इसको हम कैसे करें, तो हमारा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को मजबूत करें, वो हम नहीं कर पा रहे हैं। चीन का इन्वेस्टमेंट उसमें मददगार हो सकता है और इन्वेस्टमेंट निरंतर रूप से बढ़ रहा है और चीन भी चाहता है कि बाहर इन्वेस्टमेंट करें क्योंकि चीन में एनवायरमेंटल प्रॉब्लम सीरियस है।
हम्म। अब तक जो दोनों देशों के, दोनों मुल्कों के रिश्ते रहे हैं उनमें सवाल सिर्फ आर्थिक मसलों को लेकर ही उठते रहे हैं, बाकी साझेदारियों की बात तो होती है लेकिन वो नज़र नहीं आती। ओम सैनी साहब, जानना चाहता हूं कि अब अगला पड़ाव क्या हो सकता है इस पूरी रिश्तों और ताल्लुकात की बातों का।
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बता अश्वनी, सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि जिस शब्द को बिल्कुल भूल गए थे, पंचशील के सिद्धांतों की बात जो नहीं बिल्कुल भूल गए थे, उनको वापस से दोहराया गया है।
हम्म
जिनपिंग के साथ मुलाकात के बाद में द्विपक्षीय वार्ता हुई उसके बीच में कि हमें संवाद के माध्यम से ही इन सारी चीज़ों को हल करना चाहिए और आर्थिक रूप से मजबूत बनने के लिए दुनिया में जो जो विकासशील देशों का जो दबदबा है उससे मुक्ति के लिए हम छह राष्ट्रों को जिस तरीके से आगे बढ़ना है उसमें उस संवाद ही पंचशील के रास्ते से ही हम सारी चीज़ों का निजात, पंचशील फिर चर्चा में आया है।
हम्म
तो जिस पंडित नेहरू की को समूल उखाड़ देने की बात या कांग्रेस को उखाड़ देने की बात, वो पुराने जुमले जो हैं आज अर्थपूर्ण हो रहे हैं। तो मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री की जो समझ बनी है कि ना ना जिससे बात बनती है वो सब बातें तो अपनानी चाहिए। तो पंचशील के रास्ते से आगे बढ़ने की बात जब सोच रहे हैं तो समझा जाना चाहिए कि हमारी विदेश नीति का स्वरूप फिर से एक तटस्थतावादी बनना चाह बनने की ओर जा रहा है।
आया है क्या आपको लग रहा है कि चीन को लेकर खासतौर पर विदेश नीति बदली है?
बल्कि चीन को लेकर नहीं, अमेरिका को लेकर बदली थी। इसराइल के साथ में जिस तरीके के रिश्ते हमने बनाए उसके साथ साथ।
हम्म नहीं, आमतौर पर चीन को लेकर इतना रिएक्टिव नहीं होते थे। क्या उद्देश्य आखोदिया साहब, इस बार रिएक्टिव होना ये जाहिर करता है?
देखिए, जिस तरह के राजनीतिक हालात हैं देश में, भारतीय जनता पार्टी हर मुद्दे पर अपना एग्रेसिव एटीट्यूड दिखाना चाहती है।
हम्म
जो डोकलाम का विवाद था उसको समझने की ज़रूरत है, वो क्या था? क्या कोई वो राजनीतिक विवाद था या वो दोनों देशों की सेनाओं के बीच विवाद था या वो कूटनीतिक विवाद था?
हम्म
यदि वो दोनों देशों की सेनाओं के बीच में विवाद नहीं था तो अरुण जेटली को उसमें बयान नहीं देना चाहिए था। यदि वो राजनीतिक विवाद नहीं था तो जो बाकी राजनीतिक नेता हैं भारतीय जनता पार्टी को, उनको बयान नहीं देना चाहिए था।
हम्म
विवाद कूटनीतिक था तो आप जो जो कूटनीतिक जो रास्ते हैं उनके जरिए उनको सुलझाना था। तो इसमें सरकार ने देर से ही सही प्रयास किए प्रयास किए तो मामला सुलझा।
हम्म हम्म
यदि आप इस तरह की जो मामला नहीं है, पॉलिटिकल मामला नहीं है, उसमें आप पॉलिटिकल पॉलिटिकली रूप से आप एग्रेसिव होंगे तो बात बिगड़ेगी, बनेगी नहीं। यदि आप इसको डिप्लोमेटिक चैनल से पहले ही हल करने की कोशिश करते तो इतना लंबा ये विवाद नहीं खिंचता, क्योंकि आपने हासिल क्या किया, आपकी सेना हटी, उनकी सेना वहीं पर है, रोड बन रहा है या नहीं बन रहा है ये अभी स्पष्ट नहीं है।
जी, लेकिन ये स्पष्ट नहीं हुआ कि वहां पर है, फिर भी क्योंकि चीन की तरफ से बयान नहीं है, ये माना जा रहा है, समझा जा रहा है। कर्मवीर जी, यूपीए राज में और अब मोदी राज में क्या चीन को लेकर भारत की नीति कहीं बदल रही है या बदल चुकी है?
आ, मुझे लगता है क्योंकि भारत की विदेश नीति जो हमारे राष्ट्रीय हित हैं उनको लेकर के रही, लेकिन थोड़ा सा फर्क ये आया है कि अब जो है आ, हर चीज़ को विजय बना दिया जाता है कि और सब कुछ एक
आमतौर पर इतनी प्रतिक्रियाएं नहीं होती थी, आपने खुद ने कहा कि, लेकिन चीन की तरफ से हो रही थी।
जी।
हमने देखा डोकलाम इशू को लेकर भी चीन रोजाना चीनी अखबार लिख रहे हैं, भारत की ओर से स्टेटमेंट एक दो दफा आए, एक, एक बार सुषमा स्वराज बोली।
जी बिल्कुल सही कहा आपने, क्योंकि पिछले तीन साल में मैंने देखा है भारतीय विदेश मंत्रालय एक तरह से मृत प्राय होता जा रहा है। एक विदेश मंत्री ही प्रधानमंत्री है, प्रधानमंत्री विदेश मंत्री है। सारी देश की विदेश नीति, चाहे डोमेस्टिक पॉलिसी हो एक्सटर्नल पॉलिसी हो, एक ही व्यक्ति के ऊपर जिम्मे।
हम्म
अगर बाहर कोई विवाद का समाधान हुआ है तो प्रधानमंत्री जी की विजय है, वो डिप्लोमेटिक चैनल्स के जरिए हो, उसका कोई उसको श्रेय नहीं दिया जाएगा। सो मुझे लगता है हार को भी उन्हें स्वीकार करना चाहिए, जहां गलती हुई है उसको भी एक्सेप्ट करना चाहिए। और डोकलाम के ऊपर ऐसा हुआ, चीन ने कोई कमिटमेंट नहीं किया और ना ही चीन ने कहा कि हम दोबारा ऐसा वहाँ पर नहीं करेंगे। लेकिन चीन की अब जो पिछले तीन, क्योंकि Xi jinping आने के बाद चीन की नीति में अग्रेसिवनेस आया है। जिस तरह से वो वन बेल्ट वन रोड लेके आए, चीन अपना प्रभुत्व चाहता है। साउथ China सी को लेकर के वियतनाम और फिलीपींस दोनों अड़े रहते थे और फिलीपींस ने ऐसी पलटी मारी, दुतार्तो इस समय वहाँ पर राष्ट्रपति है, 24 बिलियन डॉलर दिए फिलीपींस को, एकदम पलट गया, कहा कि चीन तो बहुत ही अच्छा है, हमारा साझेदार है। डॉलर दिखा करके या धमकी दे करके भारत इस दबाव में नहीं आया। ये अच्छी चीज रही इस बार, क्योंकि भारत फिलीपींस नहीं है और ना ही वियतनाम है। आप डरा के उसे काबू में नहीं रख सकते, उसे पैसे दिखा करके आप काबू में नहीं रख सकते। तो ये चीन दूसरे देशों को ये सभी लोग ये देख रहे होंगे, आसियान कंट्री देख रहे होंगे, डोकलाम को लेकर के the star में, जकार्ता पोस्ट में सभी में आर्टिकल छपे और देख रहे थे दोनों के बीच में क्या टकराव होता है, क्या चीन जो युद्ध की धमकी दे रही है क्या सही में दोनों के बीच में युद्ध होगा। क्योंकि 26 जनवरी जब आएगी अभी गणतंत्र दिवस पर, हमारी सरकार ने आसियान के द, जो 10 देश है सभी के राष्ट्राध्यक्षों को आमंत्रित किया है और सब कह रहे हैं कि चीन और भारत दो, दोनों में प्रभुत्व की लड़ाई है। चीन है वो अमेरिका के रास्ते पे चल रहा है, किसी को बराबरी में नहीं आने देना चाहता। जहां तक ब्रिक्स का मामला है, मेरा ये ओपिनियन है, अमेर-, चीन है वो सबको साथ लेकर चलने वाली नीति पे काम नहीं कर रहा। ब्रिक्स में भी पूरी तरह से China का डोमिनेशन है एक तरह से। ब्रिक्स में China एक तरफ है, बाकी देश एक तरफ है। उनकी इकोनॉमी का है, हमारी इकोनॉमी तो उनसे 5 गुना छोटी है। उनका चीन का इन्वेस्टमेंट भारत में कितना है, 2-3 साल में डेढ़ दो बिलियन डॉलर, इससे ज्यादा कहाँ इन्वेस्टमेंट उनका।
हम्म
सिर्फ वो हमें एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इंपोर्ट तो करने रहे, इन्वेस्टमेंट करेंगे कहाँ? भारत के लिए जो सेंसिटिव इलाके हैं, कहेंगे नॉर्थ ईस्ट में करने को तैयार है, वहां आप करवाइए।
जो दूसरे हमारी सिक्योरिटी के लिहाज से बड़े सेंसिटिव मुद्दे, वो गुजरात में नहीं करेंगे, मध्य प्रदेश में नहीं करेंगे, राजस्थान में नहीं करेंगे। 35 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट के लिए उन्होंने वादा किया, हुआ क्या ना वो करने वाले हैं इन्वेस्टमेंट, जहां उनको फायदा है इस जो एशियन कंट्री वहां पर करेंगे।
एक एक प्रतिक्रिया आपकी भी, मैं करोड़ी सिंह जी ब्रेक पर जाऊंगा उसके बाद में। भारत का प्रतिक्रियावादी होना क्या भारत के लिए हितकर है अभी?
देखिए, भारत को इस तरह से अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को लेके इतने पॉपुलिज्म के लेवल पे नहीं लाना चाहिए, बहुत ही सीरियस डिप्लोमेसी कंडक्ट करनी चाहिए। और भारत अब मुझे नहीं लगता कि सीरियस डिप्लोमेसी कंडक्ट कर पा रहा है, उसके बहुत से कारण हो सकते हैं। हो सकता है हमारा थिंक टैंक अलग तरीके का हो, और बहुत से कारण हो सकते हैं।
हम्म।
अभी तक एक सफलता मैं मान सकता हूं कि हमारे मिशंस हैं India के डिफरेंट कंट्रीज में, उनको एक्टिवेट किया है, वो ज़्यादा एक्टिव हुए हैं, ये सबसे बड़ी सफलता है।
चलिए, कई पहलू हैं हमारे सामने, लेकिन पूरे देश में चर्चा होती है Narendra modi और उनके इफेक्ट की।
इसके।
क्या मोदी इफेक्ट चीन पर नजर आता है? ब्रेक के बाद लौटेंगे। आज के सवाल पर आपका जवाब क्या कहता है और खास मेहमानों से जानने की कोशिश होगी मोदी इफेक्ट कितना है चीन पर।
डोकलाम विवाद में चीन को मुंह की खानी पड़ी है, क्योंकि उन्नीस सौ इकहत्तर से और आज में भारत काफ़ी बदल गया है। दुनिया की अर्थव्यवस्था पे काफ़ी उभर के भारत की अर्थव्यवस्था सामने आ रही है और चीन ने हमेशा Pakistan का सपोर्ट ही किया है। 65% आज भी भारत चीन Pakistan को हथियार सप्लाई करता है, जिसमें हमेशा उसका भारत की तरफ दोहरा रवैया रहा है।
हिंदुस्तान की कूटनीति के पीछे चीन पछाड़ खा गया। आतंकवाद आतंकवाद वाले मामले पे चीन Pakistan का सपोर्ट कर रहा है, इसमें भी उनको मुंह की खानी पड़ी ब्रिक्स सम्मेलन में और डोकलाम विवाद में भारत की जीत हुई।